दोस्तों, gym Simon दुनिया के अच्छे मैथमेटिशियन और एक trader थे, जिनकी नेटवर्थ 28 बिलियन डॉलर यानी कि इंडियन रुपीस में होता है दो लाख पैंतीस हजार करोड़। आज तक आपने जितने भी बिलियनियरों के बारे में सुना है, उसमें से ज़्यादातर लोग बड़े बिजनेस के मालिक हैं, जैसे Elon Musk, Bill Gates, Mukesh Ambani, या फिर वो बड़ी बड़ी कंपनी के स्टॉक होल्डर होते हैं, जैसे Warren buffet, राकेश झुंझुनवाला, राधाकृष्ण दामानी। दोस्तों, मेरा नाम है गोविंद और आप देख रहे हो Brain Assets. तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं trading और investment के बीच जो फर्क है उसके बारे में। तो मेरी रिक्वेस्ट है आपसे कि अंत तक ये वीडियो देखते रहिए ताकि कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। तो हम बात कर रहे थे जिम के बारे में। जिम का ना कोई बिजनेस था, ना ही वो किसी कंपनी के स्टॉक होल्डर थे। जिम ने अपनी स्टॉक मार्केट करियर की शुरुआत कंपनीज के स्टॉक trading से की, जिसके बाद जिम ने रिनाइसेंस टेक्नोलॉजी नाम की कंपनी स्थापित की, जो मैथमेटिक और स्टेटिस्टिक मेथड के थ्रू investment को मैनेज और trading करती थी। ये कंपनी मेडेलियन हेज फंड को भी ऑपरेट करती थी। Medallion fund best performing fund है। जिम ने आज तक एवरेज 60.2 परसेंट रिटर्न अर्न किया है। सारे टैक्सेस को काटने के बाद इस फंड ने 30.7 परसेंट का रिटर्न अर्न करके दिया है, जबकि यूएस के एस एन पी 500 ने 11 परसेंट का ही रिटर्न जनरेट किया है। जिम की स्टोरी जानने के बाद आपके मन में सवाल आया होगा, क्या trading investment से बेटर है? अब मैं इस बात का जवाब पांच पॉइंट में दूंगा, कान लगा के ध्यान से सुनिएगा। ये पांच पॉइंट आपको trading और investment के बीच में जो फर्क है उसको जानने में हेल्प करेंगे। Investment एक लॉन्ग टर्म विजन है, जिसमें आपको लंबे वक्त 10, 20 या 30 साल तक अपने पैसों को होल्ड करके रखना होगा। Investment बिजनेसों में की जाती है और बिजनेस को ग्रो करने के लिए 5, 10 या तो 20 साल लग ही जाता है। इसके अलावा ऑल ओवर शेयर मार्केट को भी ग्रो करने में वक्त तो लगता ही है, इसलिए लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करते हो, उसमें कोई पेंडेमिक आ जाए या तो शेयर मार्केट गिर जाए तो भी आपका जो पैसा है investment में उसमें लॉस नहीं होता, क्योंकि लॉन्ग टर्म में कंपाउंडिंग का अच्छा इफेक्ट देखने को मिलता है और आपके पैसे मल्टीप्लाई होने लगते हैं, जिससे सही में कुछ सालों के बाद आप अमीर बनने लगते हैं। और अमीर बनना किसे अच्छा नहीं लगता, बस यहाँ पे थोड़े साल आपको देने होंगे। और बात करें trading की तो वो investment से बिल्कुल अलग है। Trading एक शॉर्ट टर्म गेम है, जिसमें आप ऑप्शन trading, क्रिप्टो करेंसी और कमोडिटी खरीदते हो और जल्द से जल्द ज़्यादा पैसों में प्रॉफिट कमा के बेच देते हो। और हाँ, इसमें प्रॉफिट की जगह लॉस भी हो सकता है। इंडिया में 100 परसेंट में से 90 परसेंट लोग इसमें लॉस करते हैं। इसमें trader अपने investment को एक वीक, एक दिन या तो पाँच मिनट में बाय करके सेल कर देते हैं। Trading आप किसी कंपनी की शेयर में कर रहे हो या तो फिर इंडेक्स में, आपको ये बात ध्यान रखनी है, उसमें हर नई न्यूज का पता होना जरूरी है। नंबर टू, एक इन्वेस्टर और एक trader के बीच क्या अंतर होता है। हमने investment और trading को समझ लिया है, अब ये समझते हैं कि इन्वेस्टर और एक trader पैसा कैसे कमाता है, जिसके लिए मैं बेस्ट trader gym Simon और बेस्ट investor Warren buffet का एग्जाम्पल दूंगा। इन दोनों बिलियनियर ने अपना अपना काम बहुत अच्छे से किया है।
बात करते हैं gym Simon की। 1961 में मैथमेटिक्स में जिम ने अपनी पीएचडी कंप्लीट की, जिसके बाद वो न्यूयॉर्क की एक यूनिवर्सिटी में अध्यापक का काम किया और वहां के चेयरमैन भी रहे। वहां पे उन्होंने 10 साल तक मैथ डिपार्टमेंट को लीड किया। लेकिन 1968 आते आते जिम अपनी एकेडमिक करियर से बोर हो गए और वो अपनी लाइफ में कुछ चैलेंजिंग करना चाहते थे और उसने स्टॉक मार्केट में एंट्री ली और जिम ने बहुत ही छोटे पैसे से स्टॉक मार्केट में trading चालू की। जिम ने स्टार्टिंग में ही अच्छा प्रॉफिट अर्न कर लिया था। जिम का ये मानना था ये प्रॉफिट उसके अच्छे लक से उन्हें हुआ है। लेकिन कुछ वक्त trading करने के बाद जिम को ये पता चला trading को मैथमेटिक्स स्किल से क्रैक किया जा सकता है। जिम ने कई सारे चार्ट और डेटा को एनालाइज किया, जिनसे उसको पता चला कि स्टॉक मार्केट में लक डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, लेकिन मैथमेटिक्स की मदद से लक को भी हैक किया जा सकता है। जिसके बाद जिम ने बहुत सारे मैथमेटिशियन को हायर किया और उन्हें एल्गोरिथम को स्टॉक मार्केट में यूज करना सिखाया। कुछ इस तरह जिम ने रेजिनियन टेक्नोलॉजी नाम की कंपनी को बनाया और मेडालियन फंड की शुरुआत की, जिसमें जिम ने साल 2000 में 100% से भी ज्यादा रिटर्न अर्न किया था। अब बात करते हैं Warren buffet की कि उन्होंने कैसे पैसा बनाया। Warren buffet 11 साल की उम्र से ही investment कर रहे हैं। Warren buffet वैल्यू investing पे ध्यान देते हैं। Warren buffet किसी भी कंपनी में investment करने से पहले उसके बिजनेस की annual report, sales, revenue, past performance, leadership, future plan, balance sheet सब अच्छे से स्टडी करते हैं। Warren Buffett long term plan पे भरोसा रखते हैं। वो छोटे से प्रॉफिट के लिए अपने स्टॉक बेचते नहीं है, बल्कि कंपाउंडिंग होने का वेट करते हैं। इसके अलावा Warren buffet को स्टॉक से डिविडेंड भी मिलता रहता है। जबकि बात करें trading की तो trading में पैसों की कोई लिमिट नहीं। आप एक दिन में मिलियन कमा सकते हो और जल्द ही बिलियनियर भी बन सकते हो, जबकि ऐसा करना बहुत मुश्किल होता है। सेबी के एक रिसर्च के मुताबिक इंडिया में 19% से ज्यादा लोग trading में लॉस करते हैं, तो हर कोई बिलियनियर बने ये बात तो हजम नहीं होती। जबकि investment में Warren buffet और चार्ली मंगल जैसे इन्वेस्टर ने अपना पहला बिलियन 50 की एज में कमाया था। इन्वेस्टर अपने पैसे को लॉन्ग टर्म तक होल्ड करके रखता है, इसलिए वो सिर्फ अपने लिए हुए स्टॉक में एक बार ही ब्रोकरेज और टैक्स पे करता है। जब इन्वेस्टर लॉन्ग टाइम के बाद उस इन्वेस्ट को कैश आउट करता है तो वो एक बार 5% से 10% टैक्स देता है। जबकि एक trader हर रोज ट्रेड करता है तो सबसे पहले वो 1 से 2% ब्रोकरेज फी देता है और साथ ही में उसकी इनकम के अकॉर्डिंग उसके हर ट्रेड पे 10 से 30% टैक्स लगता है। Number 3, risk and reward. एक बार Warren buffet को यह पूछा गया कि उनको gym Simon के बारे में क्या लगता है। वॉरेन ने कहा, मुझे मैथ नहीं आती और जिम बहुत स्मार्ट है और मुझे trading भी नहीं आती। trading ऐसी चीज होती जो सब कर सकते हैं, तो मैं भी अभी trading ही कर रहा होता। Warren buffet जो खुद एक वैल्यू इन्वेस्टर है, उसने इतनी सी बात पे एक trader और एक इन्वेस्टर के बीच के फर्क को बता दिया था। क्या आपको पता है जितने भी लोग trading शुरू करते हैं उनमें से 5% ही 6 महीने के बाद प्रॉफिटेबल बनते हैं और 95% के बारे में किसी को पता ही नहीं चलता। trading एक कोई प्रॉपर प्रोफेशन या तो स्ट्रेटजी नहीं है जिसको यूज करके आप अमीर बन सके। एक trader पूरे दिन फुल टाइम एम्प्लॉय की तरह काम करता है, जहां उसे कभी बहुत प्रॉफिट तो कभी बहुत लॉस मिलता है। शॉर्ट में कहूँ तो trading में बहुत हाई रिवॉर्ड मिलता है, पर उसमें रिस्क भी बहुत हाई है। वही investment में रिस्क कम होता है और रिवॉर्ड भी कम होता है, पर रिवॉर्ड इतना भी कम नहीं कि आप अमीर न बन सके, बस टाइम लगता है।
एक trader को मार्केट खुलने से बंद होने तक काम करते रहना पड़ता है। trading में पैसा तो बहुत है पर पर्सनल फ्रीडम नहीं होती, जबकि investment एक पैसिव इनकम की तरह काम करती है, जिसमें वन टाइम investment करके उसका रिटर्न, डिविडेंड और कंपाउंडिंग तीनों का बेनिफिट मिलता है। नंबर फोर, trading और investment के कुछ फंडामेंटल। investment और trading करने के कुछ फंडामेंटल होते हैं। investment करने के लिए कंपनी के फंडामेंटल देखना बहुत ही जरूरी होता है, जैसे annual report, balance sheet, promoter holding, उसके कुछ रेशियोज। अगर कंपनी की रिसर्च से आपको पता चले इसने पास्ट में अच्छे रिटर्न दिए थे, इसके फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है, इसमें फ्यूचर में ग्रो करने की पॉसिबिलिटी है, तो उस स्टॉक को आप खरीद सकते हो। और अच्छे स्टॉक में इन्वेस्ट करोगे तो आपके पैसे दस गुना, बीस गुना और उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं, पर लॉन्ग टर्म में। वहीं एक अच्छा trader बनने के लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस आना चाहिए, कैंडलस्टिक को पढ़ना आना चाहिए, चार्ट को पढ़ना आना चाहिए, और उसमें भी इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजी। अगर अपनी साइकोलॉजी आप बिल्ड नहीं करोगे तो आप अपने लॉस को रोक नहीं पाओगे। ज़्यादातर trader साइकोलॉजी की वजह से trading में लॉस करते हैं और अपना रिस्क मैनेजमेंट नहीं कर पाते हैं। और नए trader के लिए ये जरूर होता है कि जहां वो एग्जिट करता है वहां से रिवर्सल आता है और बाद में वो पछताता है कि मैं रुका क्यों नहीं। यहाँ पे लॉस को देख के वो डर जाता है, इसलिए एग्जिट कर जाता है। और ऐसे ही प्रॉफिट में होता है, जैसे ही थोड़ा प्रॉफिट देख के एग्जिट करता है वैसे ही वो घोड़े की तरह मार्केट दौड़ता है और उसको ऐसा लगता है कि मैं रुका क्यों नहीं। तो trading इतना आसान नहीं, इसीलिए इंडिया में 95% trader लॉस करते हैं। लेकिन आप gym Simon जैसे प्रोफेशनल हो तो आप इस गेम में मैथमेटिक का यूज करोगे। नंबर फाइव, आपके लिए क्या सही है? दोस्तों मैंने आपको अभी तक जितने भी पॉइंट बताए हैं वो investing और trading दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से बताए हैं, क्योंकि आप आपके बेस्ट ऑप्शन को चॉइस कर सके। आपके लिए investment सही है या trading, इसका जवाब कुछ बातों पे डिपेंड करता है, जैसे कि आप कितने वक्त में कितना पैसा कमाना चाहते हो, आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन कैसी है, आपका एंड गोल क्या है, आप कितना रिस्क लेने की कैपेसिटी रखते हो, आप स्टॉक मार्केट में पैसा कमाने के लिए कितने फोकस्ड एंड डिसिप्लिनड है, क्या आप कोई दूसरी जॉब करते हो और आप trading करना चाहते हो तो trading को कितना वक्त दे सकते हो। मैं एक बात आपको क्लियर कर देता हूँ, बेशक trading और investing दोनों स्टॉक मार्केट के रिलेटेड है, पर दोनों बहुत ही अलग अलग चीजें हैं। investing रिस्क को कम कर देती है और टाइम की फ्रीडम देती है, जबकि trading एक फुल टाइम जॉब की तरह है जो आपकी स्किल और आपकी टैलेंटिंग से आपको करनी होगी। trading में आप gym Simon की तरह मैथमेटिक को फुल्ली समझ सकते हो तो पैसा अर्न कर सकते हैं, मगर आप मैथमेटिक में कच्चे हो और आप किसी की टिप्स वगैरह या तो आप बाई सेल करके ऐसे ही जाने देते हो तो ये जुए की तरह है। आप मेरे बताए हुए पॉइंट से आपके लिए जो सही है वो चॉइस आप कर सकते हो। दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी पता चले trading और investing में फर्क क्या है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ऐसे ही वीडियो के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब के लिए बाय बाय।